दोस्तों, इंद्रधनुष तो आपने भी देखा होगा, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है इंद्रधनुष में काला, सफ़ेद या ग्रे रंग क्यों नहीं होता है? चलिए आज इस वीडियो में हम आपको इसके पीछे का साइंस बताते हैं। दोस्तों, इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, ये तो पूरी दुनिया को पता है। आमतौर पर ये तब बनते हैं जब बारिश के बाद धूप निकलती है। हवा में मौजूद पानी के कणों से जब रोशनी टकराती है तब इंद्रधनुष बनता है। हालांकि इंद्रधनुष में काला, भूरा, ग्रे और सफ़ेद रंग नहीं होता है। दोस्तों, सूर्य से आने वाली रोशनी हमें सफ़ेद रंग की दिखाई पड़ती है, लेकिन ये रोशनी कई रंगों से मिलकर बनती है। जब रोशनी पानी की बूंदों से होकर गुजरती है तो प्रिज्म इफेक्ट की वजह से ये हमें सात रंग में दिखती है। इंद्रधनुष में मौजूद रंगों का अलग-अलग वेवलेंथ होता है। रोशनी लहरों की तरह आगे बढ़ती है। इन लहरों की अपनी लंबाई और चौड़ाई होती है, इसे ही वेवलेंथ कहा जाता है। दोस्तों, इंद्रधनुष में सबसे छोटी वेवलेंथ वायलेट रंग का होता है, जबकि लाल रंग का वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होता है। जब सफ़ेद प्रकाश की रोशनी पानी की बूंदों से टकराती है तो वो रिफ्लेक्शन करती है, यानी सफ़ेद रंग की रोशनी की लहरें सात रंगों में विभाजित हो जाती हैं। इसलिए हमें इंद्रधनुष में सात रंग दिखते हैं: लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, इंडिगो और वायलेट। सिर्फ दो ही रंग हैं जो कभी भी इंद्रधनुष में देखने को नहीं मिलेंगे, वो है काला और सफ़ेद। काला रंग यानी रंगों का ना होना, यानी रोशनी एकदम ना हो। अगर रोशनी नहीं होगी तो इंद्रधनुष बनेगा ही नहीं। दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर रोशनी होगी तभी तो इंद्रधनुष बनेगा और उसमें रंग होंगे, लेकिन काला रंग नहीं हो सकता है। अंधेरे में कभी इंद्रधनुष नहीं बन सकता। दूसरा, सफेद रंग इसलिए नहीं दिखता क्योंकि उसमें सभी रंगों का समावेश होता है, यानी विजुअल स्पेक्ट्रम में जब सारे रंग मिल जाते हैं तो वह सफ़ेद कहलाता है। दोस्तों, इंद्रधनुष में ग्रे रंग क्यों नहीं दिखता है? इसकी वजह यह है कि ग्रे रंग काला और सफ़ेद के मिश्रण से बनता है। सफ़ेद रोशनी को दर्शाता है और काला अंधेरे को। अब ये दोनों रंग एक दूसरे के साथ तो मिल नहीं सकते हैं, इसलिए ग्रे रंग इंद्रधनुष में नहीं दिखाई पड़ता है। क्योंकि इंद्रधनुष रोशनी में बनता है, इसलिए काला और सफ़ेद का मिश्रण नहीं हो सकता है। आशा है दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे ही इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ।